नमस्कार आपका स्वागत है भारत होमियोपैथी के योट्यूब चैनल पर और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे लौकी का जूस यानि घीये का जूस विटिलीगो पेशेंट्स के लिए अच्छा होता है या बुरा होता है और साथ ही अगर अच्छा होता है तो उन्हें ये जूस किस समय पीना चाहिए जिसकी वजह से उनके शरीर में इसका फायदा हो कहीं वो गलत समय पीकर अपना नुकसान तो नहीं कर रहे है तो चलिए वीडियो के शुरुबात करते हैं लौकी का जूस विटिलीगो पेशेंट्स के लिए बहुत अच्छा होता है ये आप आपने आलमूर्स सभी यूट्यूब वीडियो में देखा होगा रिल्स में देखा होगा गोगल सर्च करते होंगे वहां पर भी आपको ये मिल जाता होगा लेकिन क्यों अच्छा होता है कई पेशेंट्स को ये नहीं पता होता तो सबसे पहले ये जान लेते हैं लौकी का सफेद दाक के पेशेंट्स के लिए अच्छा क्यों होता है तो मैं आपको बथा दूँ अपा वज़से से को विटामीई चीरीछ फूर्ट्स को आपको वो सभी चीजे मिलती है यानि विटामिन C मिलता है विटामिन C बहुत अच्छे मात्रा में आपको घीये के जूस में मिलता है इसलिए आप घीये का जूस पी सकते हैं साथी साथ ये विटामिन C आपकी मदद करता है अल्ट्रा वॉयली ट्रेस से होने वाली डैमेज से बचाने में क्योंकि आपको पता है सफेद आग जहां पर भी आपके स्किन में है वहां पर आपके स्किन सबसे ज़्यादा सेंसिटिव होती है अगर डायरेक्ट धूप उस पर आकर लगती है बहुत तेज़ दूप उसकी वजए से आपके स्किन में और दिक्कते बन सकती है infections हो सकते हैं और आपका विटली को भी बढ़ सकता है तो ऐसे में घीह का juice आपके लिए बहुत फायदेमंद रहता है तो आप घीह का juice पी सकते हैं दूसरे फायदे की और बढ़ते हैं तो यहां पर अगर आप गही का जूस पीते हैं तो यह आपके लीवर को और किड़नी को दोनों को healthy रखता है जब आपका लीवर और किड़नी दोनों चीज़े healthy रहते हैं तो आपका खून साफ रहता है और जब आपके खून में toxins नहीं होते तो आपका विटली को बढ़ता नहीं है क्योंकि आपकी body में एक atmosphere बना रहता है जो आपके immune system को hyperactive नहीं होने देता अगर वहीं आपके blood में toxins हैं तो आपका immune system कभी भी hyperactive हो सकता है और hyperactive होकर आपकी body में melanocyte cells को और ज्यादा damage कोंचा सकता है जिसकी वजह से melanin के production में कमी हो जाएगी और result क्या होगा आपके सफ़ेदाग और बढ़ेंगे इसके अलावा लॉकी के juice में आपको iron, zinc और vitamins और minerals बहुत अच्छी मात्रा में मिलता है carbohydrate मिलता है जो आपकी energy को maintain रखता है वहीं fiber मिलता है जो easy to digest होता है यानि आपकी digestive system पर भी कोई pressure नहीं पड़ता अब आपको लॉकी के juice के फायदे पता चलगे लेकिन अब यह जानना भी बहुत जरूरी है कि हमें लॉकी का juice किस समय पीना है क्योंकि generally हम देखते हैं कई लोग लॉकी का juice खाली पेट पीना पसंद करते हैं उन्हें लगता है इससे बहुत ज्यादा फायदे होंगे लेकिन यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कई बात जो पेशन्ट कमजोर होते हैं पतले होते हैं जिनका वेट कम होता है वो भी खाली पेट अगर लॉकी का juice पी रहे होते हैं तो उस समय उनका वेट और कम हो जाता है और उनके शरीर में उन्हें कमजोरी देखने को मिलती है अगर आपका वेट जादा है तो आप खाली पेट लॉकी का juice पी सकते हैं इसके साथ साथ आपको कितनी मात्रा में लॉकी का juice पीना है तो आप एक गिलास लॉकी का juice पी सकते हैं अब कितनी बार पीना है तो आप दिन में दो बार पी सकते हैं और हफते में सातों दिन आप ल आपको डाइजेशन प्राब्लम हो सकते हैं, डाइरिया हो सकता है, पेट में दर्द हो सकता है, और भी आपको कई कॉम्प्लिकेशन देखने को मिल सकती हैं, हाला कि आपका सफेद दाग एकदम नहीं बिगड़ेगा, लेकिन अगर आप इसको बहुत समय से लगातार करे जा रहे हैं, आप कड़वा जूस पीए जा रहे हैं, तो इसकी वज़े से भी आपके शरीर पर आपके विटीलिगों के दाग बढ़ सकते हैं, तो इस बात का खास दियान रखें, इस वीडियो में आपको बताया लौकी का जूस कैसे आपके सफेद दाग को दूर करने में आपके मदद करता हैं, साथी इसके फायदे क्या क्या होते हैं, किस समय आप इसको पी सकते हैं और साथी-साथ अगर आप अच्छी देके नंबर पर कॉल कर भारत ओमिपथिकी डॉक्टर के team से consultation ले सकते हैं आज की वीडियो में सिर्फ इतना है मुझे उमीद है यह वीडियो आपको अच्छी लगी होगी अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी है तो अगर आप ऐसे ही informative और informational videos और देखना चाहते हैं सफेद दक्स संबनित और जानकारी लेना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को अभी subscribe करें Thank you for watching